नमस्कार किसान भाइयों, मैं जैनेन्द्र पातर, लवकुश एग्री क्लिनिक नवानगर से। आज मैं अपने खेत पर आया हुआ हूँ और आप लोगों को मैं दिखाऊंगा अभी कुछ बहुत बहुत आ, बहुत अच्छी प्रोडक्ट्स के रिजल्ट के बारे में कुछ बताने वाला हूँ मैं आप लोगों को। तो चलिए देखते हैं क्या है। जो अभी मैं आपको दिखाने वाला हूँ वो मेरा, मैंने दो, मेरे यहाँ पे दो एकड़ का प्लॉट है, है ना। और इसमें एक एकड़ पे मैंने चार हज़ार एक फ्रंट लाइन का धान लगाया था और एक एकड़ पे अराइज का तेज गोल्ड धान लगाया हुआ है। और इस पर हमने सिर्फ बुआई कर, और ये जो खेती की गई है ये डायरेक्ट सोइंग से की गई है। और अभी आप लोगों को मैं बताना चाहूँगा कि यहाँ पर जब इसका हम, हम बुआई कर रहे थे उसी समय इस पर urea की मात्रा डाली गई थी। इसके बाद जो हम टॉप ड्रेसिंग करते हैं, खड़ी फसल में जो उर्वरक डालते हैं ना, उसमें हमने किसी भी प्रकार का रासायनिक उर्वरक का प्रयोग नहीं किया है। इसमें हमने आइजिन कंपनी का एक टीम वर्क करके प्रोडक्ट आता है जो कि विशेष प्रकार के जितने भी लाभदायक जीवाणु रहते हैं उनका एक पूरा मिश्रण है। और इस पे हमने जो IFFCO का Nano Urea है, Nano Urea का यूज़ किया था। तो चलिए देखते हैं क्या कुछ रिजल्ट है, क्या वो संतोषजनक है या नहीं। ये जो प्लॉट है आपका, ये है अराइज का तेज गोल्ड, ठीक है। इस पर डायरेक्ट सोइंग की गई है इसकी, और फसल पे, खड़ी फसल पे urea न डाल करके हमने Nano Urea यूज़ किया हुआ है। तो चलिए देख, आप देख सकते हैं कि इस, इसका जो आ, बालियों का लंबाई है, बाली जो है, पकड़ो इधर, इसको पकड़ो तो जी, मैं दिखा देता हूँ थोड़ा। कहीं से भी एक हम रैंडमली एक बाली चूज़ कर लेते हैं, ऐसा कुछ नहीं है कि एक अच्छा वाला, कहीं से भी ये वाला चूज़ कर लेते हैं, ये वाला इधर लेके आओ। इस बाली की लंबाई देखिए आप, ये इतनी लंबी है इसकी बाली, है ना। और दानों की संख्या, दानों में काफ़ी वजन भी है और जो इसमें खखरा बदरा का बिल्कुल भी शिकायत नहीं है। हाँ, थोड़े से गंदी बग की वजह से थोड़ा प्रॉब्लम हुआ है कि इसमें और दाने हल्के काले काले दिख रहे हैं। और <clears throat> जो इधर वाले प्लॉट पे हम देखेंगे तो ये फ्रंट लाइन का चार हज़ार एक है, इसकी भी आप बाली देख सकते हैं, ये बाली देख सकते हैं आप, इसकी बाली की लंबाई भी लगभग सेम है। बाली तोड़े थे ना यार, दिखाओ। हाँ, ये देख सकते हैं आप बाली, ये फ्रंटलाइन चार हज़ार एक की बाली है। किसान भाई, मैं आप लोगों को ये बताना चाहता हूँ, आप बाली का क्वालिटी और बालियों में दाने की संख्या, भराव, उसका ठोसपन सब डिपेंड करता है हम किस किस प्रकार से खेती करते हैं, उसका मैनेजमेंट किस प्रकार से करते हैं। मुझे आपको बताने का सिर्फ एक ही मकसद है कि किस प्रकार हम बिना urea के खेती कर सकते हैं, मतलब केमिकल फ्री। urea जो होता है आपको पता है हमारे स्वास्थ्य के साथ साथ हमारे पर्यावरण के लिए भी कितना नुकसानदायक है। तो बिना urea का खेती अगर बोला जाए तो इस हम मैं, मैं अपने पूरे इस दो एकड़ के प्लॉट से काफ़ी संतुष्ट हूँ और बहुत ही ज़बरदस्त रिजल्ट आया है मुझे सारे ऑर्गेनिक प्रोडक्ट्स का। ये चार हज़ार तीन की बाली है। अच्छा, इसके साथ अभी मैं आपको कंपेयर भी कराऊंगा कि जिस खेत में urea डाला गया है उसके रिजल्ट और हमारे रिजल्ट में क्या कुछ अंतर है, क्या हमारा देख सकते हैं आप, ये देख सकते हैं आप किसान भाई। देखिए, बिना urea means nano nano urea का कमाल। इस पर आपको नंबर्स ऑफ टिलर्स भी दिखा दें, ये देखिए, काउंट करेंगे तो बीस से नीचे तो आएगा ही नहीं। अरे बाप रे बाप रे। चलिए आगे हमने हम पहुंच गए हैं। ये भी आपका हमारा ही प्लॉट है बिना urea वाला। ये जस्ट बगल वाला प्लॉट जो है, ये नॉर्मली हम जिस तरीके से खेती करते हैं, ये भी बहुत अच्छी वैरायटी है। कौन सी वैरायटी देख के लग रहा है, शायद कावेरी चार सौ अड़सठ का प्लॉट है ये। लेकिन आ, ये पूरी तरीके से जैसे हम खेती करते हैं ना, urea डालते हैं, उस तरीके का ये पूरा प्लॉट है। और ये फुल लगभग लगभग ये seventy to eighty percent mature हो चुका है और हमारा प्लॉट अभी मैच्योरिंग फेज में अभी मैच्योर हो रहा है। तो आप दोनों में अंतर देख सकते हैं। मतलब ये urea के साथ वाला प्लॉट है, ये बिना urea के प्लॉट वाला आ, के साथ वाला प्लॉट है। मतलब Nano Urea का इसमें यूज़ किया गया है और इसमें यूज़ किया गया है दाने वाली urea जो छियालीस पैंतालीस किलो के बैग बोरी में आती है। तो दोनों में क्या अंतर है? अंतर कुछ भी नहीं है। तो इसका भी सेम उसी वैरायटी वाइज देखा जाए तो ये भी अपना बहुत ज़बरदस्त रिजल्ट आएगा इसका भी। और कावेरी चार सौ अड़सठ तो सभी को जानते हैं कि इसका क्या रिजल्ट है। मुझे आप लोगों को मुख्य बात यह बताना है कि हम बिना urea के भी खेती कर सकते हैं। हमको ऐसा बिल्कुल भी ये भ्रम मन में नहीं रखना है कि अगर हम urea नहीं डालेंगे तो हमारे खेत हमारी खेती नहीं होगी। आप देख सकते हैं ना, बिना urea का खेती आप लोगों के सामने लाइव है ये सारी चीज़ें।
है ना। तो आप लोग भी जो भी नए नए टेक, टेक्नोलॉजीज़ आते हैं इसका उपयोग करिए और आ, इसके साथ आगे बढ़िए, काफ़ी अच्छा रहेगा। और इसी शुभकामना के साथ अब मैं अपना वीडियो का अंत करता हूँ। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, जय छत्तीसगढ़।